दोस्तों, सर्दियाँ चालू हो गई और सर्दियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं gond ke laddu. गोंद में बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द सब ख़त्म हो जाते हैं। और आप जानते हैं ये सब लड्डू जनरली तो हम ऐसे बनाते भी नहीं और ना ही खा पाते हैं। तो अभी सर्दी के मौसम में आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी gond ke laddu ki recipe. परफेक्ट नाप के साथ बनाऊंगी। एक एक लड्डू आपके इतने परफेक्ट बनेंगे कि वो आप जो खाने वाले बोलेंगे वाह, ये gond ke laddu आपने कैसे बनाए। और बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको बनाना बताती हूँ gond ke laddu. तो gond ke laddu बनाने के लिए पहले मैं आपको यहाँ पे सामान बता देती हूँ। सभी सामान का मैंने एकदम बराबर नाप लिया। यहाँ पे हमने लिया है गाय का देसी घी। आप जो भी घी यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक के जी घी लिया है और एक के जी ही गेहूं का आटा लिया है और एक के जी ये मैंने ली है चीनी, जिसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है। मार्केट से आप चीनी का बुरादा भी ले सकते हैं। लगभग ढाई सौ ग्राम बादाम जिसे मैंने मिक्सी में क्रश किया। और यहाँ पे हमने लिया है गोंद ढाई सौ ग्राम। मैं यहाँ पे ढाई सौ ग्राम गोंद डालूंगी एक किलो आटे में, बहुत परफेक्ट लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप गैस पे कोई भी भारी तले की मोटी कढ़ाई रखिए। मोटी कढ़ाई रखने से क्या होगा, आपके जब गोंद के लिए आटा सेकेंगे लड्डू के लिए तो वो बिल्कुल भी जलेगा नहीं, एकदम एक सार सिकेगा। तो सबसे पहले हम फ्राई करेंगे गोंद को। तो मैं बड़ी कढ़ाई में लगभग तीन से चार बड़ा चम्मच देसी घी को डाल देती हूँ। और ये देसी घी हम उसी एक किलो घी में से ले रहे हैं दोस्तों, अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है। परफेक्ट नाप के साथ आज मैं आपको लड्डू सिखाऊंगी। अगर आप पहली बार ही gond ke laddu बना रहे हैं तब भी बना लेंगे। तो हमारा यहाँ पे घी गरम हो गया। अब सबसे पहले हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे गोंद को। तो गोंद को जब भी आप मार्केट से लाएं, लड्डू बना रहे, उससे पहले लगभग आधी एक घंटे तक थोड़ा सा धूप में ज़रूर रख दें। उससे क्या होगा, अगर गोंद में कुछ भी सीलन वगैरह होगी तो वो नहीं रहेगी और गोंद बिल्कुल क्रिस्पी सिकेंगे। तो नॉर्मल घी में, हमें बहुत ज़्यादा गर्म घी में गोंद को फ्राई नहीं करना है। और मैं इसी तरह से गोंद को फ्राई करूँगी और दूसरे बर्तन में रखती जाऊँगी। तो गोंद को आप इसी तरह से फ्राई कर लीजिए सारे गोंद को। देसी घी अगर कम लगता है तो हम थोड़ा सा देसी घी और डाल देंगे। और गर्मा गर्म घी में हम लगातार झारे से चलाते हुए इस तरह से गोंद फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म घी में भी आप गोंद मत फ्राई करिएगा, वरना वो ऊपर से तो फूल जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। तो इन सभी छोटी-छोटी चीज़ों को आपको ध्यान देना है। एकदम गोंद को आपको अच्छे से तल लेना है। तो पूरे गोंद को मैं इसी तरह पे तल के बड़े बर्तन में शिफ्ट कर दी। तो ये देखिए पूरा गोंद हमारा बहुत अच्छे से तला गया है। गोंद एक एक दाने गोंद के फूले हैं, बहुत क्रिस्पी है।
अब उसी कढ़ाई को मैंने साफ करके ले लिया और गैस पे चढ़ा दिया। अब हम यहाँ पे डालेंगे देसी घी। तो दोस्तों उस डब्बे में जितना घी बचा है वो आपको एक साथ नहीं डालना है। मैंने एक किलो गेहूं का आटा लिया है तो एक किलो देसी घी भी लिया है। आप चाहें तो सवा के जी भी गेहूं का आटा ले सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा घी यहाँ पे बचा ली हूँ और बाकी का पूरा घी हमने इस बड़ी कढ़ाई में डाल दिया है। फ्रेंड्स, क्योंकि ये कढ़ाई थोड़ी बड़ी है इसीलिए आपको घी जो है वो थोड़ा कम दिख रहा होगा, लेकिन ये पूरा एक किलो घी है। लगभग सौ ग्राम के करीब घी हमने गोंद तलते समय डाला, बाकी का घी हमने यहाँ पे डाल दिया। अब घी को गर्म होने के बाद हम डाल देंगे गेहूं का आटा। आप जब भी ये गोंद के लड्डू बनाए फ्रेंड्स तो थोड़ा सा अगर चक्की से मोटा आटा पिसवा लेंगे तो आपके लड्डू और टेस्टी बनेंगे, या फिर जैसा आटा आपके घर में आता है उससे भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पे सारा आटा यहाँ पे डाल दी हूँ। घी हमने बचाया है क्योंकि हम बाद में ऊपर से ऐड करेंगे। देखिए अभी जो है हमें थोड़ी सी स्टार्टिंग में जब हम आटे को डालते हैं तो आपको थोड़ा सा बहुत मुश्किल लगता है चलाना, लेकिन जैसे ही आटा सिकने लगता है तो बहुत इजी प्रोसेस हो जाता है। यहाँ पे घी की मात्रा कम है तो डब्बे में जितना घी बचा है दोस्तों वो मैं सारा डाल देती हूँ इस तरह से। अब यहाँ पे एक डब्बे में बिल्कुल भी घी नहीं बचा, बस एक छोटी चम्मच के करीब बचा होगा। हमने पूरे घी को यहाँ पे डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे। बहुत बार क्या होता है, बहुत से लोग जब गोंद के लड्डू बनाते हैं तो उनसे घी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, जिससे उनके लड्डू जो है वो परफेक्ट गोल गोल नहीं बनते। और लड्डू जब हम भानते हैं तो वो एकदम से पसरे पसरे यानी कि फैले फैले प्लेट में रखते ही ऐसे फैल जाते हैं बर्फ़ी टाइप। लेकिन एकदम परफेक्ट नाप से आप बनाएंगे जैसे मैं बना रही हूँ तो आपके लड्डू बिल्कुल गोल गोल बनेंगे। तो दोस्तों 10 मिनट बाद में आपने देखा मुझे पूरा चलाते हुए गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम टू हाई रखा और लगातार चलाते हुए मैं आटे को यहाँ पे सेक रही हूँ लड्डुओं के लिए। तो सबसे पहले चीज़ का आप ध्यान देना, आपको बीच में कढ़ाई में आटा छोड़ के इधर उधर नहीं जाना है, नहीं तो आटा नीचे से एकदम लग जाएगा। तो दोस्तों 10 मिनट बाद और मैं लगातार चला रही हूँ, यानी कि टोटल 20 मिनट हो गए हैं मुझे लड्डुओं के लिए आटे को भूनते हुए। लेकिन अभी इसमें थोड़ा टाइम और लगेगा। इतने आटे को भूनने में आपको लगभग 35 से 40 मिनट का समय लग जाता है। अगर आपके घर में कोई हेल्पर है तो आप उनकी हेल्प लेके वो भी इस आटे को चला सकते हैं। आप बीच-बीच में इस तरह से लगातार झाड़े से चलाते हुए लड्डुओं के लिए आटे को सेकना है। इससे बहुत ही टेस्टी और परफेक्ट लड्डू बनेंगे। अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो आपका आटा जल भी सकता है। तो मैं इसी तरह से चलाते हुए सेक लूँगी। तो दोस्तों पूरे आटे को पकाते हुए मुझे यहाँ पे 40 मिनट का समय हो गया। 10 मिनट पहले पकाया, फिर 10 मिनट, बाकी 20 मिनट बाद अब ये परफेक्ट सिक गया है। अब गैस का फ्लेम मैं बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रख लेती हूँ नीचे, क्योंकि ये गैस की जब कढ़ाई बंद रहेगी तो 5 मिनट तक हम इसे ऐसे ही चलने देते हैं, फिर 5 मिनट बाद में हम इसे संभालेंगे और गैस का फ्लेम बंद करके नीचे रख देंगे। तो दोस्तों 5 मिनट और हो गया, यानी कि टोटल 45 मिनट्स में हमारा ये आटे का एकदम लड्डू के लिए सिक के तैयार है आटा। अब हम इसे नीचे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। ये देखिए पूरा जो आटा है यहाँ पे वो ठंडा हो गया दोस्तों, और इसे ठंडा होने में लगभग आधे घंटे का समय लग गया था। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है, छूने में एकदम छुआ रहा है बैटर, ना ही ज़्यादा गीला है ना ही ज़्यादा ड्राई। अब क्योंकि हम इसमें बूरा वगैरह ऐड करेंगे तो ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो जो बादाम मैंने रखे थे वो डाल देती हूँ, गोंद को भी डाल देती हूँ। बहुत से लोग गोंद को क्रश करके भी डालते हैं, लेकिन गोंद की साइज़ एकदम परफेक्ट है, तो आज मैं यहाँ पे गोंद को क्रश नहीं कर रही हूँ। अब हम डाल रहे हैं चीनी का बुरादा। तो बुरादा मैं एक साथ पूरा नहीं डालूंगी, ये एक किलो चीनी का बुरादा है। वैसे लड्डू बनाते हैं तो जितना आपने आटा लिया उतना ही बुरादा डालते हैं। तो एक बार मैं बुरादा को रख लेती हूँ, तब तक हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है गूंद के दाने थोड़े मोटे हैं तो आप क्रश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं गोंद के लड्डुओं में गोंद को क्रश नहीं करूँगी, क्योंकि gond ke laddu है दोस्तों, तो जब किसी को सर्व करें या अपन भी खाएं तो लगना चाहिए ना कि हाँ हम gond ke laddu खा रहे हैं। तो देखिए हाथों को साफ करके हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्सर एकदम परफेक्ट है, लड्डू आसानी से बाइंड हो रहे हैं, परफेक्ट है। बिल्कुल भी घी की मात्रा ज़्यादा नहीं है कि आप लड्डू बनाओ और वो एकदम से फैल जाए। परफेक्ट गोल गोल लड्डू बनेंगे। लेकिन अभी इसमें जो बुरादा बचा है चीनी वाला, वो हमें पूरा डालना पड़ेगा, क्योंकि gond ke laddu है तो मीठे होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि जब हम लड्डू खाएं तो लगे ही नहीं, अरे यार ये तो मीठे ही नहीं है। तो सभी चीज़ों का नाप मैंने परफेक्ट लिया है, आप इसी तरीके से बनाइए। यकीन मानिए इससे पहले आपने ऐसे gond ke laddu नहीं बनाए होंगे। और हाँ, वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिए जल्दी जल्दी से, तब तक मैं मिक्सर को मिक्स कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स मैं हाथों को थोड़ा साफ करके आती हूँ, मिक्सर तैयार है, फिर हम बनाते हैं लड्डू। हाथों को मैंने साफ कर लिया, आपको जितनी मर्जी उतने साइज़ के आप लड्डू बनाइए, छोटे साइज़, बड़े साइज़ या नॉर्मल साइज़ के। तो आप देख सक रहे हैं वीडियो में नॉर्मल साइज़ के लड्डू मैं यहाँ पे बांध रही हूँ। परफेक्ट सभी चीज़ों का जो नाप था वो परफेक्ट था।
मैं जब भी गोंद के लड्डू बनाती हूँ तो सिर्फ बादाम ही डालती हूँ। अगर आपको और भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो, काजू वगैरह, आप मगज बीज, वो सब आप डाल सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ गोंद और बादाम ही डाला है। गोल गोल लड्डू बन रहे हैं। मैं एक प्लेट में लड्डुओं को बनाती जा रही हूँ और रखती जा रही हूँ। इसी तरह से हम सारे लड्डुओं को बनाएंगे, लेकिन चीनी को आपको मिक्सर को ठंडा होने के बाद ही डालना है, नहीं तो आपके लड्डू बिगड़ भी सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा। इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो देखिए एक बार इतने लड्डू बन गए हैं। तो दोस्तों इसी तरह से मैं सारे गोंद के लड्डू बना के रख लेती हूँ। पूरे लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं दोस्तों। मेहनत ज़रूर लगी, लेकिन बहुत टेस्टी, बहुत परफेक्ट। सर्दी के मौसम में खाइए गोंद के टेस्टी टेस्टी लड्डू। और देखिए बिल्कुल भी घी ज़्यादा नहीं हुआ, तो आप इसी तरह से बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसे लगे आपको ये गोंद के लड्डू। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.